हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अभी सेफ होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम तीन कॉइन के बारे में बात करने वाले हैं। पहला कॉइन होगा TRX कॉइन, दूसरा होगा EZ और थर्ड में हम बात करेंगे यहाँ पे SLP coin के बारे में। यहाँ पे आगे क्या हो सकता है, अगर हमें डीप एंट्री लेनी है तो हम कहाँ पर ले सकते हैं, अगर आपने पहले से पोजीशन इसमें ली हुई है तो हम प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पर कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं आपको बता दूं 50% व्यूअर जो हमारे वीडियो देखते हैं उन्होंने सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है चैनल को, तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको समय पर यहाँ पर अपडेट मिल जाएगी, सारी एंट्रीज और एग्जिट कहाँ पर है आपको समय से पहले यहाँ पर पता लग जाएगा। तो सबसे पहले TRX के बारे में बात करते हैं, BTC पेयर के बारे में बात करूँगा। देखिए, मैंने आपको पिछले कई वीडियोस में बताया कि जब बिटकॉइन का प्राइस बहुत तेज़ी से पंप होता रहे तो आपको USDT पेयर से ज़्यादा BTC पेयर को देखना चाहिए। यहाँ पे नॉइज़ कम रहती है और आपको काफ़ी अच्छा जो है एक यहाँ से डायरेक्शन मिलता है कि आपको आगे क्या करना चाहिए। तो अभी देखेंगे तो इसका जो प्राइस चल रहा है 163 चल रहा है। यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है, साथ ही साथ एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से TRX का प्राइस जो है यहाँ से ऊपर जाना चाहिए, बट कंडीशन ये होनी चाहिए कि यहाँ पर एक बार ट्रेंड लाइन यहाँ पर यहाँ पर आया, इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया, ठीक है, यहाँ से प्राइस ऊपर गया, यहाँ से प्राइस को ऊपर जाना था बट ऐसा नहीं हुआ, दोबारा ट्रेंड लाइन पे आ रहा। यहाँ पर अगर ये 3 से 4 बार से ज़्यादा अगर ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले लेता है तो ट्रेंड लाइन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है थोड़ी सी वीक हो जाएगी और प्राइस जो है नीचे डिप करता हुआ दिखेगा 140 के नियर अबाउट। तो हमें ये थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना है कि ट्रेंड लाइन पर ज़्यादा टाइम ना रहे, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लेने के बाद एक बार ऊपर चला जाए। यहाँ पे डेली चार्ट देखें या वीकली चार्ट देखें तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, चार्ट में कोई दिक्कत नहीं है प्रेजेंट टाइम में, तो काफ़ी अच्छा एक रिटर्न जो है हमें देखने को मिल सकता है TRX में। तो अगर आप BTC पेयर के हिसाब से एक एंट्री ले रहे हो, जैसे मैं आपको बताऊं, यहाँ पर लॉजिक की बात करेंगे आप, तो मैं यहाँ पे आपको लॉजिक बताता हूँ। आप वीकली में देखो इतना अच्छा प्राइस यहाँ पर नीचे आया है BTC पेयर में, फिर यहाँ पे प्राइस ने ऊपर जाने की कोशिश की बट यहाँ पर सेलर्स आ गए तो प्राइस नीचे आ गया। तो एक बार अगर ये इसके हाई को ब्रेक कर देता है, यहाँ पर जो हाई है इसका 176 ब्रेक हो जाता है, तो टारगेट जो हमें देखने को मिलेगा 244 तक का टारगेट होगा। और ये एक जो सप्लाई जोन है ये अगर ब्रेक होता है तो 410 तक भी प्राइस ईजिली जा सकता है, बट मेक श्योर कि आप एडवांस में ऑर्डर लगा कर रखना, क्योंकि इस तरह की विक बनती है तो आपका ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। उसके साथ इसके यहाँ पे USDT पेयर की बात कर लेते हैं। लास्ट टाइम हमने आपको अपडेट दिया था, ये पैटर्न बना था, यहाँ पर हमने आपको बोला यहाँ पर अच्छा खासा ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट हो रहा है, प्राइस ऊपर जाना चाहिए, हमारा टारगेट था। बट यहाँ पे जैसा मार्केट मेकर्स करते हैं हमेशा ही ये होता है, TRX के कॉइन में सबकी अच्छी खासी पोजीशन थी फ्यूचर्स में भी, तो यहाँ पर पोजीशन को लिक्विडेट किया गया। हमारा एसएल यहाँ पे होने वाला था, हमारी पोजीशन को लिक्विडेट किया गया। शॉर्ट टर्म traders की बात कर रहा हूँ मैं, लॉन्ग टर्म के बैग में जो है उसकी बात अलग है। तो अभी यहाँ पर प्राइस देखो तो एक दोबारा एक नया यहाँ पे जो यहाँ पे लो बनता हुआ जा रहा है वो पिछले लो से ऊपर ही बन रहा है, तो प्राइस दोबारा यहाँ पर बुलिश है। और यहाँ पर एक कंडीशन हो सकती है कि प्राइस अगर सक्सेसफुली ब्रेक कर जाता है 0.11294 को, तो प्राइस प्राइस जो 0.147 तक हमें देखने को मिल सकता है। बट मेक श्योर कि अगर आप इसमें ट्रेड्स कर रहे हो तो इस लेवल पे कहीं ना कहीं अपना एसएल रखो, बिना एसएल के ट्रेड मत करो। अगर आप नई एंट्री के लिए सोच रहे हो, अगर आपने पुरानी एंट्री ले रखी है तो आप इसको थोड़ा सा आगे अभी लेकर जा सकते हो।
नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे ez coin के बारे में। EZ coin में काफ़ी अच्छी एंट्री हो सकती है। मैं आपको बता दूं, हमने अपने मेंबर्स के साथ EZ coin जब यहाँ पे शेयर किया था, सबसे पहले यहाँ पे नियर अबाउट शेयर किया था। इसका जो टारगेट था हमने बोला था आपको 50-60% के प्रॉफिट में सेल ऑर्डर लगा कर रखना है। देखिए EZ coin के बारे में मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर ये काफ़ी लो कैप है। ऐसा है कि यहाँ पर अगर 10 20 5 10 BTC का भी अगर वॉल्यूम आता है तो प्राइस पंप हो जाता है अचानक से। यहाँ पर आप विक्स देखो, छोटी मोटी विक्स नहीं है, एक सिंगल विक भी जो होगी बीस से तीस परसेंट की होगी। तो यहाँ पर आपको अपना सेलिंग ऑर्डर एडवांस में लगा के रखना है। आप अगर ऐसा सोच रहे हो कि आपने यहाँ पे पोजीशन ले ली, ठीक है, आप यहाँ पे रात को सो रहे हो, सुबह उठोगे आपको इसकी पोजीशन पे मिलेगा, फिर आप सेल करोगे, प्राइस धीरे धीरे नीचे जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। आपको यहाँ पे सेलिंग ऑर्डर पहले से लगा के रखना है। लास्ट एंट्री जो हमारी थी यहाँ पे, वो हमने नियर अबाउट यहाँ पर फर्स्ट एंट्री की थी, सेकंड एंट्री नियर अबाउट यहाँ पे की थी। एवरेज जो निकला था हमारे इस पॉइंट पे एवरेज निकला था थर्टी फोर्टी परसेंट, यहाँ पे मैंने फिफ्टी परसेंट तक का भी ऑर्डर लोगों का लगवा के रखा था, सबका सेल आउट हुआ, जिसने ऑर्डर नहीं लगाया उसको दिक्कत हुई। अभी मैं कह रहा हूँ एक चांस और आ रहा है, वीकली में देखोगे आप बहुत अच्छा दिखेगा चार्ट आपको। अभी कोई रिवर्सल पैटर्न नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन, बनने दो वीकली में, यहाँ पे रिस्की एंट्री हो जाएगी 6039 से नीचे एंट्री मत करना, ठीक है। उसके नीचे किसी को नहीं पता कहाँ तक ये लो लगाएगा, उसके नीचे ये मे बी 2000 या उससे भी नीचे जा सकता है, तो मैं किसी को सलाह नहीं दूंगा उसके नीचे। लेकिन अगर आप अभी एक एंट्री करना चाहते हो तो five six five nine six nine से लेकर सिक्स सेवन सेवन फोर यानी करंट प्राइस के बीच में आप एंट्री ले लो। जो आपका टारगेट होने वाला है, मैं कहूँगा यहाँ से आपका पहला टारगेट ले लेना तीस परसेंट का, सेकंड टारगेट ले लेना साठ परसेंट का, उसके बाद आप टारगेट यहाँ पे एक सौ बीस परसेंट और उससे भी अबव का लेकर चल सकते हो। ये एक अच्छी एंट्री हो सकती है क्योंकि EZ coin की टीम जो है वो वर्किंग है, वो काम कर रही है। कुछ न्यूज़ेस की वजह से प्राइस नीचे गया था, बट अगर एक बार इसने अपने बॉटम को छोड़ा, जैसे कि हमने शिप कॉइन में देखा, अगर ऐसा हुआ तो काफ़ी अच्छा प्राइस यहाँ से जा सकता है। इनकी टीम जो है कोई स्कैमर नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दूँ, ये चीज़ मैं क्लियर कर दूँ। हमने कभी भी टॉप पर आपको सजेस्ट नहीं किया EZ coin के लिए, हमने कभी टॉप पर वीडियो नहीं बनाई EZ coin के लिए, आप हिस्ट्री देख सकते हो। हमने कभी भी आपको दूसरों की तरह नहीं बोला कि यहाँ पर टॉप में बाई कर लो, ऐसी न्यूज़ हैं वैसी न्यूज़ हैं, हमने फोमो में कभी बाई नहीं करवाया है, इसीलिए हम लॉजिक दे रहे हैं आपको। अगर आप लोग में से बहुत लोग हैं जिन्होंने EZ coin को होल्ड करके रखा है, कुछ एवरेजिंग करना चाहते हो या फिर नई पोजीशन बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो, बट मेक श्योर कि आप अपना एसएल जरूर यूज़ करना। अगर आपने आपको 120% का यहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा है तो 20 से 30% का एसएल आपको लेकर चलना ही पड़ेगा। काफ़ी लोग कहते हैं सर 20-30% का एसएल ज़्यादा हो जाता है, तो अपनी पोजीशन साइजिंग को कम कर दो, ठीक है। Position sizing in the sense कि पाँच सौ डॉलर से ट्रेड करते हो तो उसको सौ डॉलर कर दो, that's it. आपके एसएल के परसेंटेज से कोई भी मतलब नहीं रखता है, ठीक है। तो इस चीज़ का यूज़ करोगे तो कभी लॉस नहीं होगा, अच्छे खासे प्रॉफिट में रहोगे। रात में उठ उठ के पोर्टफोलियो नहीं देखना पड़ेगा कि मार्केट पंप हुई या डंप हुई, जो भी होगा वो मैनुअल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर SLP coin के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। मैं लास्ट में रखता हूँ हमेशा SLP coin को।
Last time SLP coin discuss किया था मैंने इस पॉइंट पे नियर अबाउट, यहाँ से प्राइस जब ड्रॉप हुआ था तो 681 प्राइस चल रहा था। मैंने बोला था जो लोग, मैंने पर्सनली बताया था कि मैंने कुछ लॉस में इस कॉइन को निकाल दिया है, रीज़न थे, बहुत सारे रीज़न थे, उसके लिए आप प्रीवियस वीडियो चेकआउट कर लो SLP coin पे जो मैंने बनाई है, तो वहाँ पे मैंने रीज़न बताए थे। अभी क्या हुआ कि प्राइस ने काफ़ी अच्छा रिवर्सल दिया और पंप हुआ प्राइस, लेकिन जो मैंने उस वीडियो में लॉजिक बताया था कि सेलर्स बैठे हुए हैं यहाँ पर, तो आप देखो जिस तरह से एक मैसिव पंप होता है वो तो हुआ, लेकिन एक जो स्ट्रॉन्ग पंप होता है वो नहीं हुआ। यहाँ पे बायर्स जो थे वो सस्टेन नहीं कर पाए, यहाँ पे सेलर्स जो थे वो यहाँ पर हैवी हो गए और प्राइस को दोबारा उसी लेवल पर ले आए। अब जिन्होंने यहाँ पर बाइंग करके रखी थी, मैंने बोला था एडवांस ऑर्डर लगा दो ब्रेक इवन के पास थोड़ा सा प्रॉफिट में, वो तो यहाँ से निकल गए, बट मुझे उन लोगों के लिए अच्छा नहीं लग रहा है जिन्होंने इस पंप में बाई किया इस कॉइन को। ऐसा मत करो। यहाँ पर मैंने आपको बताया प्ले एंड अर्न है, इनकी कुछ डेस्क की ऐसी कुछ न्यूज़ेज आई थी, उसकी वजह से ये पंप हुआ था, ठीक है। इसमें बाहर के लोग रिटेलर सब आए थे तो इसमें पंप हुआ था। उसके बाद ये कॉइन दोबारा नीचे आ गया। अभी ये कॉइन मैं फिर से कहूँगा रिस्की जोन में, आप देखो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार ये ब्रेकआउट करने का ट्राई कर चुका है, नहीं हो पा रहा है ब्रेकआउट। अगर आप एक रिस्की ट्रेडर हो, आप इसमें यहाँ पे 580 से लेके 600-700 के बीच में पोजीशन बनाओ और यहाँ पर आप स्टॉप लॉस 580 के नीचे 5% 7% स्टॉप लॉस यूज़ करो, प्रॉफिट लो 10-20% एग्जिट हो जाओ। कॉइन में लॉन्ग टर्म एंट्री बनाने का अभी मेरे हिसाब से कोई सेंस नहीं बन रहा है, क्योंकि इनको अगर एसएलपी को ऊपर लेकर जाना होता तो वो इसके रिगार्डिंग न्यूज़ लाते, वो एक्सेस को यहाँ पे ऊपर लेकर जा रहे हैं, एसएलपी पे उतना ध्यान इनकी टीम नहीं दे रही है, ठीक है। सेलर्स बैठे हुए हैं, सेल-, सेलिंग प्रेशर इसमें हमेशा आता रहेगा। अगर आप ये सोचो कि इसमें सेलिंग प्रेशर रुक जाएगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, सेलिंग प्रेशर इसमें हमेशा आता रहेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, जो भी करना सोच समझ के स्टॉप लॉस के साथ करना। और अभी मैंने फिर से कहा था आपसे उस टाइम लास्ट वीडियो में आप देखो कि यहाँ पे ये कॉइन तभी ऊपर जाएगा जब इसकी टीम कुछ ना कुछ न्यूज़ेज लेकर आती है। उससे पहले आप कितना भी टेक्निकल लगा लो, प्राइस ऊपर नहीं जाने वाला। हालांकि मैं टेक्निकल वाला ज़्यादा हूँ, मैं ज़्यादा न्यूज़ पे ध्यान नहीं देता, बट यहाँ पर ऐसा था। तो न्यूज़ आई, प्राइस पंप हुआ, दोबारा कॉइन बन की न्यूज़ या टीम कुछ ऐसा टोकन निकालती, कुछ ऐसी न्यूज़, बड़ी न्यूज़, मैसिव न्यूज़ आती है। इनके ट्विटर को आप फॉलो कर लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो, कुछ भी न्यूज़ आती है, जैसे प्राइस पंप हो 100% 150% सेल आउट करो, ट्रेल करो स्टॉप लॉस को, निकल जाओ, ठीक है। ज़्यादा रुकने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी लोग थे जिन्होंने डीएम में बताया कि सर हमने होल्ड करके रखा था, बट ये जो पंप हुआ इसमें हम नो प्रॉफिट नो लॉस में या 10 20 30% हम प्रॉफिट में यहाँ पे हम निकल गए हैं और हम काफ़ी खुश हैं इससे। तो इस तरह आपको करना है, लॉजिक से सारी चीज़ें करनी है, ठीक है, और आपको ऐसा नहीं करना है। और मेक श्योर कि आप थोड़ा सा ये वीडियो देखिए, वहाँ पे टीए लर्न करने की कोशिश कीजिए। काफ़ी लोग होते हैं वीडियो में जो टीए मैं सिंपली दिखाता हूँ उस पर बिलीव नहीं करते हैं, उनके लिए मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ, ठीक है। फॉरेक्स का एग्जाम्पल है आज का। मार्केट आपको पता है इंडिया में सैटरडे संडे यहाँ पे क्लोज रहती है। क्लोज के बाद आज यहाँ पर आप ये मेरा सेटअप देखो। अब बहुत लोगों को लगेगा कि मैंने एक बॉक्स बनाया, सपोर्ट रेजिस्टेंस यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं आप लोग को टीए के मोटिवेशन के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेरा लॉजिक क्या था, सबसे पहले आप वीकली सपोर्ट देखो, ठीक है। मैंने यहाँ पर वीकली सपोर्ट ड्रॉ किया था, ये देखो प्रीवियस में यहाँ पे वीकली सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे सपोर्ट है। अब देखो वीकली में यहाँ पे प्राइस ड्रॉप हुए जा रहा है, हुए जा रहा है, हुए जा रहा है, ठीक है।
उसके बाद मुझे पता था यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से कहीं ना कहीं रिवर्सल लेना। अब इस जगह पर देखो कैंडल नीचे आई, बट यहाँ पे बायर्स ने एग्जॉस्ट किया, कैंडल ऊपर गई, ठीक है। अब ये हो गया मेरा वीकली का एनालिसिस कि यहाँ से प्राइस जो ऊपर जा सकता है। फिर मैंने डेली में यहाँ पे रेंज बनाया, फिर आप फोर आवर में आओ, फोर आवर में मुझे सपोर्ट रेजिस्टेंस दिख रहा था। उसके बाद आते हैं यहाँ पे थर्टी मिनट पे, ठीक है। जब मार्केट जिस दिन क्लोज होने वाली थी, मैं यहाँ पर फ्राइडे को ही मैंने यहाँ पर प्रिडिक्ट कर लिया था कि जब मार्केट यहाँ से नीचे आ रही थी, यहाँ से रिवर्सल ले रही थी, तो मुझे पता था कि मैं फ्राइडे को वेट करूँगा। ये जो हाई है ये अगर टूटेगा, अगर मंडे को ये हाई टूटता है, सैटरडे संडे मार्केट बंद रही, ये हाई अगर टूट जाता है तो मैं यहाँ से ट्रेड लूँगा, मेरा जो एसएल होगा वो नियर अबाउट यहाँ होगा। जब कल रात में ही मार्केट खुली, मैं उस टाइम पर ऑनलाइन था, ठीक है, यहाँ पर मार्केट खुली। चलते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे, ठीक है। पंद्रह मिनट और पाँच मिनट के चार्ट पे दिखाऊंगा आपको, बहुत अच्छा समझ में आएगा। मैं टीए दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को, टीए किस तरह सिंपली वर्क करता है, किस तरह अच्छा पैसा कमा सकते हो टीए से। यहाँ पे दो कैंडल बुलिश बनी, मैंने यहाँ पर एंट्री ले ली, ठीक है। अब मैंने जो एसएल रखा, मैंने यहाँ जो इसका लो था इससे थोड़ा सा नीचे मैंने एसएल रखा अपना। प्राइस तुरंत दस मिनट तक ड्रॉप हुआ, मुझे लगा मेरा एसएल हो सकता है हिट हो जाए, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। मेरा जो रिस्क और रिवॉर्ड था बहुत ज़्यादा था। यहाँ पे प्राइस आया, बॉटम क्रिएट किया, यहाँ पे डबल बॉटम क्रिएट हुआ, प्राइस बूम सीधा ऊपर, ठीक है। उसके बाद कभी नीचे आया ही नहीं। जब भी प्राइस एक हेल्थी ग्रोथ करता है, मैं हमेशा आपको यही समझाता हूँ कि ये जो स्विंग है ये नहीं टूटी, ये स्विंग देखो आप, ये स्विंग देखो, ये स्विंग देखो। अगर यहाँ से प्राइस को नीचे आना होगा तो प्राइस सबसे पहले इस स्विंग को ब्रेक करेगी, ठीक है, फिर रिटेस्ट करेगी और फिर ब्रेक करेगी, इस तरह प्राइस नीचे आएगा, ठीक है। I am really sorry अगर आपको बैकग्राउंड से वॉइस आ रही हो तो। तो इस तरह जो होता है प्राइस जो है वो ऊपर जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर अच्छा खासा हमें रिस्क रिवॉर्ड देखने को मिला। यहाँ पर रिस्क की बात करते हैं, मेरा रिस्क क्या था, मैंने यहाँ पर कहीं एंट्री ली, ठीक है। आप मेरा रिस्क देखो जीरो पॉइंट, यहाँ पर मैं बात करूंगा, मेरा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का रिस्क था, ठीक है। और यहाँ पर जो मेरा रिवॉर्ड देखो, मैंने यहाँ पे एग्जिट कर दिया, ठीक है, इस जगह पे। तो यहाँ पर आप देखो सेवन का, वन रेशियो सेवन का मेरा जो है रिस्क रिवॉर्ड था। अगर मैं एक डॉलर लॉस करा था उसके बदले में मुझे सात डॉलर मिल रहे थे यहाँ पे। तो आप समझो अगर मैंने सौ डॉलर का रिस्क लिया होगा तो मुझे सात सौ डॉलर का प्रॉफिट हुआ होगा। I am not saying कि मैं इतने डॉलर से ट्रेड कर रहा हूँ या ऐसा कुछ, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। तो ये होता है रिस्क रिवॉर्ड। अगर आप इसको मैनेज करके चलते हो आपको एक बहुत अच्छा प्रॉफिट होता है। जैसे आप सोचो आपने यहाँ पर एंट्री ली सपोर्ट पर, आपने यहाँ पर अपना एसएल लगाया, आपका जीरो पॉइंट जीरो वन आपका एसएल यहाँ पर हिट हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपने दोबारा लगाया जीरो पॉइंट जीरो टू, आपका एसएल हिट हो गया, कोई बात नहीं। लेकिन आपको दोबारा यहाँ पर एसएल मिलेगा तो आप यहाँ पर देखो, आपको यहाँ पर मैं थोड़ा सा बैक कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको 0.03 का अगर एसएल मिल रहा था तो 0.30 का आपको प्रॉफिट भी मिल रहा था। वन रेशियो टेन की ट्रेड मिल रही थी। तो आपका ये मतलब नहीं आप यहाँ पर ट्रेड लेते या यहाँ पर ट्रेड लेते, यहाँ पर ट्रेड लेते, आप तीन ट्रेड लेते, तीन में दो में आपका एसएल हिट होता, बट जो तीसरी ट्रेड होती उसमें आपके एसएल के साथ साथ आपका प्रॉफिट भी निकल जाता वहाँ पे। तो ये चीज़ थोड़ा सा समझो, ठीक है। क्रिप्टो में भी यही चीज़ होती है, बस फ़र्क कितना होता है, यहाँ पर एसएल जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं थोड़े से, क्योंकि मार्केट ज़्यादा वॉलेटाइल है। टीए हर जगह सेम होता है, टीए लर्न करने की कोशिश करो, थोड़ा सा ध्यान दो मार्केट में, फंडामेंटल पे भी थोड़ा सा ध्यान दो। तो उम्मीद, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है वरना मैं और आपको बताता। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो आपका लाइक और सब्सक्राइब होता है यही हमें मोटिवेट करता है आगे वीडियोज़ बनाने के लिए। तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.